सो, इस में हम लोग, इस पार्ट में हम लोग क्या सीखेगा, पूरा का पूरा consignment, your new topic CA Foundation के लिए one of the most important topic. मान के चलना कम से कम 10 मार्क का क्वेश्चन consignment से आएगा। लास्ट अटेम्प्ट में आपका नहीं पूछा था, बट ऑलमोस्ट हर अटेम्प्ट में consignment से एक क्वेश्चन रहता ही है। बहुत जन डरते हैं, कैलकुलेशन नहीं समझते, लेकिन जैसा हम लोग करेंगे, जिस टाइम ग्राफ के बेसिस पे अपन करेंगे, वैसे ही आपको एग्जाम में सॉल्व करना है। I will recommend this is one of the easiest topic, ठीक है। लगे तो मॉड्यूल 2 का कोई टॉपिक छूट जाता कोई बात नहीं, लेकिन consignment छोड़ के नहीं जाना है। क्लियर है? सारा का सारा Parts करना है। इफ आपका कुछ मिसअप हो जाए तो मुझे बताना, कोई भी कवर अप नहीं कर पाओ तो, ठीक है। पहले क्या समझना है आप लोग को, consignment होता क्या है। Basically it's a new term for you, but मैं ऐसा बोलूंगा कि तुम लोग के लिए नया टर्म नहीं है। यू हैव ऑलरेडी ऑब्जर्व्ड कि consignment होता क्या है। Consignment is basically nothing, it's a commission based business, ठीक है। अपने आसपास आप लोगों ने बहुत सारे कमीशन एजेंट्स को देखा है, तो ईच एंड एवरीथिंग क्या consignment होता है, किस तरीके से हम लोग अकाउंटिंग करेंगे, क्या-क्या चीज इसमें होने वाला है, कैसे कमीशन पे करते हैं, गुड्स कैसे जाता है, गुड्स वापस कैसे आता है, कौन-कौन पार्टीज होगा, क्या अकाउंटिंग होगा, ईच एंड एवरीथिंग हम लोग इस पार्ट में सीखेंगे। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग क्या करेंगे, इससे रिलेटेड प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। सारा का सारा इंस्टीट्यूट का प्रैक्टिकल क्वेश्चंस अपन हाथ से करेंगे विद प्रॉपर प्रेजेंटेशन। क्लियर है? नाउ सी, बेसिकली consignment है क्या? Consignment एक ऐसा बिजनेस जहां पे बिजनेसमैन अपने आप को एक्सपांड करना चाहता है। लेट्स से सपोज ये एक बेचारा आदमी है, ये कहां बैठा होगा, ये कहां बैठा है पता है, ये कहां बैठ के सोच रहा है, ये मस्त अपना फाइनेंस सिटी में बैठ के सोच रहा है, मुंबई में अपने ऑफिस में बैठ के मस्त सोच रहा है। क्या सोच रहा होगा बोलो, कि कैसे मैं पूरे इंडिया में राज करूं, ठीक है। पूरे इंडिया में ये अपने बिजनेस को एक्सपांड करना चाहता है। बट टेल मी, क्या ये यहां से उठ के, यहां से उठ के पूरे इंडिया में सामान बेचने जा सकता है क्या? सपोज इसको बोले कि जा तू, अ, गुजरात में सामान बेचने जा, तो इसको क्या करना पड़ेगा, बॉम्बे से निकल के गुजरात जाना पड़ेगा। इसको बोले कि तू जा राजस्थान में बेच के आ, तो ये क्या करेगा, बॉम्बे से निकल के राजस्थान जाएगा। इसको बोलेंगे तू जा आसाम में बेच के आ, तो क्या ये आसाम बेचने जाएगा क्या? यदि ये ऐसा करेगा तो इसका ये बॉम्बे का ऑफिस कौन देखेगा? ये तो ऐसा नहीं कर सकता ना। ये क्या चाहता है कि मैं यहीं पे बैठा रहूं, बॉम्बे में बैठा बैठा सपना देख रहा है कि मैं सब जगह पूरी इंडिया को कवर कर रहा हूं, ठीक है। तो कैसे कवर करूं इसको नहीं आइडिया था, क्योंकि तब तक ये तुम लोग से नहीं मिला था। जब ये तुम लोग से मिला तो तुम लोग इसको आइडिया दिया। क्या आइडिया दिया? तुम लोग बोला कि भैया आपको बिजनेस बढ़ाना है तो हम मदद करते हैं ना, क्यों ना आप consignment बेसिस पे बिजनेस करो। आप लोगों ने इसके दिमाग का बत्ती जला दिया और बोला कि consignment, consignment बेसिस पे बिजनेस करो। कैसे करो?
Consignment बेसिस में। तो ये बोलता है बात समझ में नहीं आई, बात समझ में नहीं आई इसको, क्यों? क्योंकि इसका थॉट था कि देखो बॉम्बे में तो बहुत क्राउड है, अच्छा खासा मार्केट है, बट ये आता है अपने शहर में, आसाम में आता है और देखता है बाय गॉड इतने सारे कंज्यूमर्स है, यानी इतना बड़ा मार्केट अवेलेबल है, अब इस मार्केट को एक्वायर कैसे करे? लेकिन बताओ इस मार्केट में इतनी सारी दुकानें हैं, क्या ये जानता है क्या इन लोगों को? ये पर्सनली नहीं जानता होगा, यानी इसका फेथ नहीं होगा, ट्रस्ट नहीं होगा। बट इसमें से, इस भीड़ में से कोई ना कोई तो यहाँ के लोगों को जानता होगा, राइट? तो यदि वो उसके साथ टाई अप कर ले और बोले कि भाई साहब एक काम करो, मैं बैठा हूं मुंबई में, आपको कोई टेंशन नहीं लेनी, मैं अपने प्रोडक्ट आपको भेजूंगा और आप क्या करना, उसको सेल करना, राइट? तो इस भीड़ से उठ के, इस भीड़ से उठ के एक आदमी गया उसके पास में और बोला कि आप टेंशन मत लो, यहाँ पे गुवाहाटी में अपन बिजनेस करेंगे, आपका प्रोडक्ट गुवाहाटी में भी चलेगा। जैसे अभी अभी आप देखते हो एमबीए चाय वाला, वो क्या, it's a franchisee business, it's not a commission based business, ठीक है। लेकिन बहुत सारे बिजनेस ऐसे होते हैं जो कमीशन बेस्ड होते हैं, नॉर्मली कपड़े के मामले में, ठीक है, कमीशन बेस्ड बिजनेस होता है, क्योंकि मैन्युफैक्चरर कहाँ होता है, वो तो मुंबई में, गुजरात में, इन बड़ी बड़ी जगह में अपना फैक्ट्री लगा के रखा है। लेकिन क्या वो मुंबई में जो मैन्युफैक्चर करता है सिर्फ मुंबई में सेल कर रहा है क्या? He is covering all over the India. वो कैसे कवर करता है? ऐसा तो है नहीं ना कि वो हर जगह जाके बेच रहा होगा। तो वो क्या करता है, वो जिस लोकल स्टेट में उसको बिजनेस करना है वो वहां से एक हाथ उठाता है। इस हाथ को अपन क्या बोलते हैं, ये जो पर्सन है इसको हम लोग कमीशन एजेंट बोलते हैं नॉर्मल लेमन लैंग्वेज में, लेकिन बुकिश लैंग्वेज में हम इसको क्या बोलते हैं, कंसाइनी। ये वो हाथ है जो मदद करेगा किसको, कंसाइनर को। ये कौन है? कंसाइनर, जो पर्सन गुड्स भेजेगा बेचने के लिए। यानी इसने क्या किया, इसने सिर्फ हाथ दिया कि एक काम करो, हम दोनों हाथ मिला लेते हैं और एक साथ बिजनेस करते हैं। यहां हाथ मिलाने का मतलब पार्टनरशिप नहीं है, यहां हाथ मिलाने का मतलब पार्टनरशिप नहीं है। ये जो कंसाइनी है ना, ये बोलता है कि आप टेंशन मत लो, आप मेरे सिटी में अपने प्रोडक्ट को बेचना चाहते हो ना, आप एक काम करो, मुझे प्रोडक्ट भेजो, मैं अच्छे अच्छे लोगों को आपका प्रोडक्ट बेचूंगा, फिर इनसे पैसा कलेक्ट करूंगा और आपको दे दूंगा, मेरा काम इतना ही रहेगा। कंसाइनी का काम क्या होता है, कंसाइनर के गुड्स को प्रॉपर पार्टीज में सेल करना, सेल करके पैसा कलेक्ट करना और वापस मुंबई कंसाइनर को भेज देगा। तो इसके बदले में ये कुछ तो लेगा ना, इसके बदले में इसने सर्विसेज दिए। क्या सर्विसेज दिए कि इससे सामान लेके और इसको वापस रिटर्न में क्या दिया है, रुपीज इससे गुड्स लेके इसका गुड्स आगे बेच के इसने क्या किया, रिटर्न रुपीस किया, तो बदले में इसको क्या मिलना चाहिए, कमीशन मिलना चाहिए। तो इसको मिलता है बदले में क्या, कमीशन। तो यानी मोटा मोटी ये समझ में आता है कि consignment कुछ नहीं है, consignment एक फॉर्म ऑफ बिजनेस है जहां पे एक पार्टी अपने एजेंट को सामान भेजती है, वो एजेंट क्या करता है, आगे सामान को सेल करता है, गुड्स को सेल करता है और पैसा कलेक्ट करके किसको भेज देगा, कंसाइनर को भेज देगा। अब सोचो कि ये कंसाइनर ने यहां पे कुछ सामान भेजा, इसने कुछ सामान भेजा, ठीक है, बट ये सारा का सारा इधर सेल नहीं कर पाया, तो वो गुड्स कहां पड़ा है, कंसाइनी के पास ही पड़ा ना। इसने इसको गुड्स भेजा होगा कि जा तू इधर भेज दे, लेकिन हो सकता है ना सारा का सारा नहीं सेल कर पाया, कुछ पड़ा है इसके पास में। ये जो गुड्स पड़ा है ये किसका है, कंसाइनर का ही है ना। तो हमने ट्रेडिंग अकाउंट सीखा है, ट्रेडिंग अकाउंट में क्या हम क्लोजिंग स्टॉक दिखाते हैं, तो इसके पास जो गुड्स पड़ा होगा वो अपना स्टॉक कौन दिखाएगा, ये कंसाइनी दिखाएगा या कंसाइनर शो करेगा? कंसाइनर शो करेगा ना। तो this is one of the most important calculation जो आपको बार बार करना पड़ेगा कि इसके पास कितना गुड्स पड़ा है, क्योंकि वो गुड्स इसका नहीं है, किसका है, कंसाइनर का है। तो अपने बुक्स में कौन दिखाएगा, कंसाइनर दिखाएगा। लेकिन अब ट्रांजेक्शन बहुत सारे होंगे, क्या होगा, कंसाइनर इसको गुड्स भेजेगा, राइट। क्या क्या होने वाला है आप सोचो, ये कंसाइनर है, ये इसको गुड्स भेजेगा, राइट। जब ये गुड्स भेजेगा, मुंबई में बैठा है और अपन कहां है, गुवाहाटी में, तो मुंबई से गुवाहाटी फोकट में आ जाएगा क्या? ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा लगेगा, फ्रेट लगेगा, कार्टेज लगेगा, प्लस यदि गुड्स रिस्की है, कुछ ऐसा गुड्स है जो रिस्की है, तो हम रास्ते में क्या करवा के रखते हैं, उसका इंश्योरेंस भी करवाते हैं, वो सारा एक्सपेंसेस भी लगेगा, राइट। यानी ये जब गुड्स भेजता है तो ये गुड्स के साथ साथ सर्टेन एक्सपेंसेस भी इनकर करता है। एग्जाम्पल, कौन से कौन से एक्सपेंसेस इनकर करेगा वो, फ्रेट, ट्रांसपोर्टेशन, एक जगह से दूसरी जगह भाड़ा ही हो गया फ्रेट एक तरह से, छोटा मोटा ट्रांसपोर्टेशन जो होता है, ठीक है, फ्रेट, ट्रांसपोर्टेशन, इंश्योरेंस, ठीक है, ये सारा एक्सपेंसेस वो करेगा। हम्म, ये क्यों वेयर हाउसिंग का खर्चा करेगा? गुड्स भेजने में तो इतना ही होगा। फिर ये क्या करेगा, ये बंदा, ये कंसाइनी, कंसाइनी अपने यहां हो सकता है एक वेयर हाउस लेके रखे, वहां पे ये गुड्स को रखेगा। फिर ये क्या करेगा, यहां से गुड्स को सेल करेगा, राइट, सेल करके वापस पैसा कलेक्ट करेगा डेटर से। ये पैसा किसको भेज देगा, ये कंसाइनर को भेज देगा। इसके बदले में कंसाइनर उसको क्या देगा? कमीशन देगा ना, ये इसको कमीशन भी देगा, राइट। कितना गुड्स इसके पास में पड़ा रह गया उसका डिटेल भी इसको क्या करना पड़ेगा, इसको भेजना पड़ेगा ना कि आपने इतना गुड्स भेजा था मुझे, मैं इतना ही सेल कर पाया हूं, बाकी आपका गुड्स मेरे पास पड़ा है, राइट। क्योंकि ये डिटेल नहीं भेजेगा कंसाइनी कंसाइनर को, तो कंसाइनर अपने बुक्स में स्टॉक कैसे दिखाएगा, नहीं दिखा पाएगा, तो ये डिटेल भी सेंड करना पड़ेगा, राइट। ऐसा भी हो सकता है कि गुड्स बेचने के लिए कंसाइनी को कुछ खर्चा करना पड़े। देखिए भैया, आप तो नए नए हो मार्केट में, आप मुंबई में होंगे बहुत बड़े प्लेयर, लेकिन गुवाहाटी में तो आपको कोई नहीं जानता, तो आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा एडवर्टाइजमेंट तो करना पड़ेगा, आपका पेम्पलेट बांटना पड़ेगा, बैनर वगैरह लगाना पड़ेगा। थोड़ा एडवर्टाइजमेंट करोगे तभी तो पब्लिक को पता चलेगा ना कि आपका प्रोडक्ट क्या है, कैसा है, राइट। तो हो सकता है ये कुछ सर्टेन एक्सपेंसेस करे, सेलिंग एक्सपेंसेस। एक बात बताओ, ये जो सेलिंग खर्चा कर रहा है इसको बॉन्ड कौन करेगा? कंसाइनर ही बॉन्ड करेगा ना। ये बोलता है मुझे क्या लेना देना, मैं तो जस्ट गुड्स जितना बिकेगा उस पर अपना कमीशन लूंगा, बाकी जो भी एक्सपेंसेस होता है that is bond by consignor. लेकिन एक बार के लिए पॉकेट से पेमेंट कौन करेगा? कंसाइनी करेगा ना, वो तो लोकलाइट है, वो अपने पॉकेट से एक बार दे देगा और बाद में क्या करेगा, कंसाइनर से मांगेगा। यानी ओवरऑल लगभग इतने ट्रांजेक्शन तो होते ही हैं, दो पार्टी के बीच में इतने ट्रांजेक्शन तो होंगे ही होंगे। तो इन सब की अकाउंटिंग करना is the purpose of consignment. Clear है? No, it's not a branch. Branch के केस में क्या होता है कि आप प्रॉपरली एक ऑफिस सेटअप करते हैं। अब ये जो कंसाइनी है ये जरूरी थोड़ी ना सिर्फ ये मुंबई वाले का माल बेचे। जैसे कि सपोज हो सकता है ये वैन हुसैन का इसने क्या कर रखा है, एजेंट बन गया, फिर ये एलन सोली का भी बन जाएगा, यूसीबी का भी बन जाएगा। ये एक ही पार्टी तीन चार कंपनीज का भी तो एजेंट बन सकता है ना। लेकिन ब्रांच के केस में क्या ऐसा होता है क्या?
फ्रेंचाइजी के लिए
Franchisee and branch is some sort of वैसा ही बोल सकते हो, लेकिन फ्रेंचाइजी और ब्रांच में डिफरेंस क्या पता है? फ्रेंचाइजी बिजनेस में सब कुछ आपका होता है, सिर्फ आप क्या करते हो, फ्रेंचाइजी फीस पे करते हो। लेकिन ब्रांच के केस में सब कुछ किसका होता है, हेड ऑफिस का ही होता है। क्लियर है? वहां पे जो ब्रांच में जो आपने एम्प्लॉय किया है या फिर मैनेजर बैठा है, उन सबकी सैलरी देनी है, उनको बस काम करना है। क्लियर है? बट consignment के केस में और ब्रांच के केस में क्या होता है, रिस्क रिवार्ड। बाय चांस यहाँ गुड्स पड़ा है, कल को कुछ हो गया, खराब हो गया, चोरी हो गया, तो रिस्क किसका होता है, ब्रांच मैनेजर का होता है। लेकिन consignment के केस में कंसाइनी बोलता है मेरा कोई रिस्क नहीं है, मेरा काम क्या है, मीडिएटर का काम करूंगा। कंसाइनी क्या काम करता है, मीडिएटर का काम करता है। बायर और सेलर के बीच में जो बैठा होता है उसको हम लोग बोलते हैं कंसाइनी। जैसे प्रॉपर्टी डीलर्स, प्रॉपर्टी डीलर्स में प्रॉपर्टी डीलर का कोई रिस्क होता है क्या? अब पेपर में कोई फॉल्ट वॉल्ट है तो आप देख लो। मेरा काम क्या था, बायर को लाना और सेलर को खड़ा करना, उन दोनों के बीच में एक रेट डिसाइड हो गई। मेरे को तो क्या मिलना है, मेरा वन परसेंट या टू परसेंट कमीशन। सेलर से भी मैं क्या करता हूं, अपना एक परसेंट या दो परसेंट ले लेता हूं, और बायर से भी क्या करता हूं, कमीशन ले लेता हूं। प्रॉपर्टी डीलर तो दोनों तरफ से कमीशन खाते हैं, लेकिन नॉर्मल बिजनेस सिनेरियो में टू वे कम्युनिकेशन मतलब टू वे कमीशन नहीं होता, it's a one way commission कि जो जिस माल सेल कर रहा है ना उससे ही कमीशन लेंगे। जैसे क्लोथ के केस में, क्लोथ के केस में क्या होता है, अब जैसे कि मुंबई, अहमदाबाद, गुजरात, इन सब में बड़े बड़े मैन्युफैक्चरर है, ठीक है। कपड़ा एक ऐसी चीज है जो बढ़िया क्वालिटी कपड़ा बनाता है, that is Mumbai and Ahmedabad. और थोड़ा सा लोअर ग्रेड का क्वालिटी का जो प्रोडक्ट बनता है वो बनता है अपना गुजरात में, सूरत में। तो वहां का आदमी लोग को यहाँ गुवाहाटी में प्रोडक्ट बेचना है, क्या हम लोग यहाँ कपड़े नहीं खरीदते? जैसे ये शर्ट का कपड़ा फिर तुम ले जाके टेलर के पास स्टिच करते हो, तो ये जिसने मैन्युफैक्चर किया क्या वो यहाँ दुकान खोल के रखा है क्या? वो तो नहीं रखता। तो वो क्या करता है, कमीशन एजेंट अपॉइंट करता है, यानी वो कंसाइनी को अपॉइंट करता है। वो बोलता है कि देखो मैं तुम्हें सैंपल भेज रहा हूं, तुम वहां जिन जिन लोगों को जानते हो और जिन पे फेथ रखते हो। कंसाइनी क्यों अपॉइंट किया जाता है? क्योंकि यदि कंसाइनर ने डायरेक्ट गुड सेल कर दिया और कल को यहां का पार्टी उठ के चला गया, गायब हो गया, उसको पैसा नहीं दे रहा है, तो क्या वो वहां से रिकवरी कर पाएगा क्या? बट लोकेलाइट पर्सन तो रिकवरी कर पाएगा ना। यहाँ का एजेंट होगा तो वो तो पचास बार दुकान में जाके बैठ जाएगा, उसके वेयर हाउस में जाके बैठ जाएगा कि लाओ पैसा दो, क्योंकि वो उसको जानता होगा, उसका बैकग्राउंड जानता होगा। तो सेफर साइड के लिए, सेफर साइड के लिए क्या करता है, कंसाइनर कंसाइनी को अपॉइंट करता है। ऐसे तो डायरेक्ट बिजनेस भी हो सकता है कि डायरेक्ट मैन्युफैक्चरर क्या करेगा, यहाँ के पार्टी को सेल कर देगा, लेकिन डायरेक्ट सेल करने से रिस्क ज्यादा है। हंड्रेड परसेंट नुकसान से अच्छा दो परसेंट किसी को कमीशन दे दो, प्रॉफिट में से दो परसेंट चला भी गया तो क्या हुआ, सिक्योरिटी तो है कि पैसा डूबेगा नहीं। क्लियर है? इसलिए हम लोग क्या करते हैं, कंसाइनी को अपॉइंट करते हैं। मोटा मोटी समझ में आया अपने को कि consignment है क्या। It is a mediocre person जो बायर और सेलर के बीच का काम करेगा। क्लियर है? तो यानी कैन आई से पार्ट, हाँ
चलिए अगर खुद का अगर ऑफिस स्पेस है तो भी है वो तो कंसाइनर क्लियर नहीं करेगा।
नहीं, कंसाइनी ने यदि अपना खुद का छोटा सा ऑफिस खोल के रखा है, उसके लिए यदि हमारे एग्रीमेंट में ऐसा लिखा हुआ है कि कंसाइनी बोलता है कंसाइनर को देखिए आपका काम करना है, इतना बड़ा काम है तो छोटा ऑफिस तो लेके बैठना पड़ेगा ना, तो उसके लिए यदि कंसाइनर बोलता है अच्छा ठीक है आप ऑफिस ले लीजिए, जो भी उसका मंथली रेंट होगा वो हम पे करेंगे, तो करेगा वो। अदरवाइज वो कंसाइनी का खुद का एक्सपेंस है, वो सारा एग्रीमेंट में लिखा हुआ होता है। क्लियर है? तो यानी मैं यहां से मुझे क्या समझ में आता है, consignment के केस में पार्टीज टू द consignment कितना हुआ?
साथ साथ में आप लोग लिखते जाओगे ये सब, ठीक है। पार्टीज टू द consignment कौन कौन हुआ? एक मेरा कंसाइनर, ठीक है, जो गुड्स बेचना चाहता है, और एक कौन है? कंसाइनी, जो गुड्स बेचेगा। क्लियर है? अब देखो यहां बैठा था मुंबई वाला, राइट, यहां है अपनी गुवाहाटी, क्लियर, आसाम। तो इसको शो करे तो ये था मेरा मुंबई वाला जो इधर बैठा है, जिसको माल कहां बेचना है, इधर गुड्स बेचना है। क्लियर है? अब देखो जब ये मुंबई वाला गुवाहाटी वाले को गुड्स भेजेगा तो इतनी बड़ी जर्नी तय करनी है, रास्ते में तो अपने को पता ही अपनी सरकार जगह जगह ठेला लगा के बैठ जाएंगे, माल आ रहा है भैया किसका है, कहाँ जा रहा है, किधर जा रहा है, पचास चीज पूछेंगे ना। तो पचास चीज पूछेंगे तो हमें सिक्योर्ड ट्रेवल करने के लिए गुड्स के साथ में क्या करना पड़ता है? जब भी कोई हमसे पकड़ लेता है कि भैया ये किसका गुड्स है, किधर लेके जा रहे हो, तो आप क्या करते हो? यू शो द बिल, क्या, क्या ये चोरी का है या नहीं है, वो सारा चीज इंक्वायरी करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, उसको बिल दिखाते हैं ना। लेकिन एक बात बताओ, बिल कब बनता है? जब सेल हो जाता है। लेकिन क्या मैं ये बोल सकता हूं ये एक मां के दो बेटे हैं, एक ही तो पर्सन है, ये अलग थोड़ी ना है, कंसाइनी और कंसाइनर कोई अलग अलग थोड़ी ना है। एक तरह से ये इसका एम्प्लॉय हुआ, but we will not say employee, ये इंडिपेंडेंट पर्सन है, अपना खुद का मालिक है। लेकिन क्या इसने इसको गुड्स भेजा तो गुड्स सेल कर दिया क्या? सेल नहीं किया ना। जब ये आगे में सेल करेगा तब सेल माना जाएगा, राइट। जब ये गुवाहाटी वाला इधर सेल करेगा तब बिल जनरेट होगा ना। लेकिन हमें कुछ तो डॉक्यूमेंट प्रूफ चाहिए ना यहां से यहां के लिए। रास्ता में कोई पकड़ लिया ठेकेदार अपना, क्या भैया किसका गुड्स है, चोरी करके लेके जा रहे हो क्या, तो कुछ तो दिखाना पड़ेगा ना। तो क्या दिखाएंगे अपन? कुछ बिल जैसा ही बना ले तो चलेगा ना, कुछ बिल जैसा ही होना चाहिए जिससे समझ में आए कि किसका गुड्स है और कहां जा रहा है। उसी को अपन बोलते हैं proforma invoice. It is just like a bill but not bill.
क्योंकि एग्जैक्ट इनवॉइस तो कब इश्यू होगा, जब गुड्स सेल होगा। तो गुड्स मतलब इनवॉइस के जैसा ही हम लोग एक डॉक्यूमेंट बनाएंगे, उसको अपन बोलते हैं प्रोफॉर्मा इनवॉइस। वो बिल ही है, बस नाम क्या है उसका, प्रोफॉर्मा इनवॉइस। एक तरह से प्रोफॉर्मा का मतलब फॉर्मेट होता है, in the format of bill. ऊपर में हेडिंग क्या हो जाएगा, प्रोफॉर्मा इनवॉइस। है इनवॉइस ही, लेकिन नाम क्या होगा, प्रोफॉर्मा इनवॉइस। क्लियर है? तो ये इसको भेजेगा, क्या भेजेगा, प्रोफॉर्मा इनवॉइस भेजेगा। क्लियर है? अब एक बात बताओ, ये गुवाहाटी वाला हम लोग का इधर वाला एजेंट बहुत सारा काम करेगा, ठीक है, बहुत काम करेगा, जैसे माल बेचेगा, गुड सेल करेगा, सेल करने के लिए कभी-कभी एक्सपेंस भी करना पड़ सकता है, फिर कभी-कभी डेटर पैसा नहीं देंगे तो डूब जाएगा, ऐसा भी हो सकता है। कुछ गुड्स इसके पास में पड़ा है, तो यानी at the end of the day, at the end of the month, quarter या ईयर, इसको क्या करना पड़ेगा, सारी डिटेल इसको भेजनी पड़ेगी ना। इसके पास में डिटेल आएगी तभी तो ये क्या करेगा, इसका कमीशन देगा। अरे इसको तो कमीशन मिलना है, इसको कमीशन कैसे मिलेगा, जब ये इसको सारी की सारी डिटेल भेजेगा तभी कमीशन मिलेगा ना। तो ये डिटेल भेजेगा तो कैसे भेजेगा, एक रद्दी के पेपर में लिख के भेज देगा क्या? ये कुछ ना कुछ प्रॉपर तरीके से ही भेजेगा, एक प्रॉपर लेजर अकाउंट बना के भेजेगा कि मेरे पास इतना गुड्स आया, उसके बाद मैंने इतना इतना एक्सपेंसेस किया, उसमें से इतना मैंने सेल कर दिया, सेल करके मेरे पास इतना पैसा कलेक्ट हो चुका है, ये डेटर्स है जो पैसा नहीं दे रहे डूब गए, और अभी भी आपका इतना गुड्स मेरे पास पड़ा है। ये तो सारी इंफॉर्मेशन बताएगा वो। तो ये कैसे बताएगा, ये कोई ना कोई एक अकाउंट बनाएगा, उस इंफॉर्मेशन को बोलते हैं हम लोग, क्या बोलते हैं, क्या डॉक्यूमेंट भेजेगा ये, यहां से यहां जो ये इसको डिटेल भेजेगा उस डॉक्यूमेंट को क्या बोलते हैं, क्या करते हो राजा, अकाउंट सेल। क्या भेजेगा, अकाउंट सेल। इसके अंदर में क्या क्या होगा बताओ तो मुझे, कि उसके पास, कंसाइनी के पास कितना क्लोजिंग स्टॉक पड़ा है, ये डिटेल रहेगा। और क्या रहेगा, उसका कितना कमीशन बनता है वो कैलकुलेट करके भेजेगा कि मेरा इतना कमीशन बनता है भैया, आपसे इतना पैसा लेना है। और क्या, कितना सेल कर दिया उसने, कितना सेल किया, प्लस कोई भी एक्सपेंसेस इनकर किए हैं तो वो सारा लिखेगा, क्योंकि एक्सपेंसेस तो इनकर किसको करना था, कंसाइनर को। लेकिन कंसाइनी करेगा तो क्या करेगा, बाद में लास्ट में अपना पैसा मांगेगा ना कि देखिए मैंने आपका गुड सेल करने के लिए ये ये एक्सपेंसेस किया है, मेरा पैसा दीजिए आप, राइट। तो वो सारा एक्सपेंसेस भी बताएगा। क्लियर है? और क्या हो सकता है, यदि कोई एडवांस मनी कंसाइनी ने कंसाइनर को भेजा है तो वो भी वो इसमें लिखेगा ना कि मेरा फाइनल हिसाब बनाने के लिए पहले आप चेक कर लेना कि मैंने ऑलरेडी आपको एडवांस पैसा भी दे रखा है। क्लियर है? कोई बैड डेब्ट्स हो गया तो वो भी बताएगा वो। क्या इतना ही तो इंफॉर्मेशन होगा एक एजेंट। हाँ हाँ, वो सेल्स में आ गया ना, वो सेल्स में आ जाएगा कि कितने हमने क्रेडिट में सेल किया और कितना कैश में सेल किया। ये सारी इंफॉर्मेशन क्या करेगा, वो भेजेगा। इस जिस डॉक्यूमेंट में भेजेगा ना उसको अपन बोलते हैं अकाउंट सेल। क्लियर है? What is proforma invoice and what is account sale. अब समझते हैं कि ये जो कमीशन होता है ना, ये क्या होता है। ये कमीशन पता है तुम लोग को तीन तरह का हो सकता है। कौन सा कौन सा? ऑर्डिनरी, डेल क्रेडर एंड ओवरराइडिंग। तीन टाइप के कमीशन पे करता है कंसाइनर कंसाइनी को। अब ये क्या नई चिड़िया है, कमीशन तक तो समझ में आ रहा था भैया, क्यों आगे कंफ्यूज कर रहे हो? अरे कोई कंफ्यूजन है ही नहीं। सिंपल सा कमीशन क्या होता है, जितनी मेहनत करोगे उस पे तुम्हारा पार्ट, राइट। ऑर्डिनरी में क्या है, ऑर्डिनरी में ये बेचारा कंसाइनी बोलेगा कि मैं कुछ रिस्क विस्क नहीं ले रहा, आप गुड्स भेजो मैं गुड्स बेचूँगा, बिक गया तो ठीक, पैसा कलेक्ट करके मैं आपको भेज दूँगा। गुड्स खराब हो गया उसमें मेरी कोई जिम्मेवारी नहीं है। यदि किसी डेटर ने पैसा नहीं चुकाया तो उसमें भी मैं रेस्पॉन्सिबल नहीं हूँ। I will try my best to recover your each and every penny, but फिर भी नहीं हुआ तो उसमें मेरा कोई लेना देना नहीं है। मैं तो जितना गुड सेल करूँगा उस पे मेरा दो परसेंट कमीशन मुझे चाहिए। This is called ordinary commission. Clear है? बट अब कंसाइनी बोलता है यार क्यों ना थोड़ा ज्यादा कमाया जाए, ज्यादा कमाई कैसे होगा?
जब वो इसकी हेडेक को ले लेगा, और इसकी हेडेक सबसे बड़ी क्या है पता है? पैसा डूबने का डर और गुड्स खराब होने का डर, ये दो ही इसकी सबसे बड़ी हेडेक है कि सपोज इसने यहां किसी दुकानदार को माल बेचा, उसने पैसा ही नहीं दिया तो बैड डेब्ट्स हो गया ना। तो वो बैड डेब्ट्स का रिस्क यदि कंसाइनी खुद उठा ले, कंसाइनी एश्योरेंस करे कंसाइनर को कि आप टेंशन मत लो, कुछ भी बैड डेब्ट्स हुआ it will be borne by myself. तब एक बात बताओ, कंसाइनी रिस्क ले रहा है तो ऑर्डिनरी कमीशन से मांगेगा क्या? नहीं मानेगा ना। वो बोलेगा मेरे को थोड़ा तो ज्यादा दो, मैं आपका रिस्क ले रहा हूं, कल को कोई कस्टमर नहीं दिया पैसा, कोई डेटर पैसा नहीं दिया तो लॉस तो मुझे भुगतना है, तो मेरा तो उतना कमीशन ही नहीं बनता और इतना बड़ा लॉस मैं बियर करने वाला हूं, मैं इतनी बड़ी रिस्क आपकी रिमूव कर रहा हूं, तो मेरा कमीशन भी क्या होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए। तो बोलता है okay if you ready to bear my bad debts risk, तो मैं तुमको कमीशन भी ज्यादा दूंगा। उस कमीशन को अपन बोलते हैं डेल क्रेडर कमीशन। आया समझ में? डेल क्रेडर कमीशन क्या होता है? जब कंसाइनी कंसाइनर का हेडेक ले ले, हेडेक बोले तो बैड डेब्ट्स, वो यदि बियर करने को रेडी है, then commission paid by consignor to consignee is known as del credere commission. Clear है? तो ये ओवरराइडिंग क्या है? ओवरराइडिंग, ओवरराइडिंग, हाँ, D L C R E D E R, D R E, del credere commission. तो अब ये बेचारा ओवरराइडिंग क्या है भाई साहब, समझ में ही नहीं आ रहा मेरे को। तो ये ओवरराइडिंग क्या है, अच्छे से लिख देता हूं इसको मैं, D L C R E D E R E, del credere commission. तो ये भैया ये ओवरराइडिंग क्या है? क्या धोखा देगा क्या? ओवरराइड कर लेगा क्या उसके एग्रीमेंट को? तो क्या है ये ओवरराइडिंग? हम्म, अब कभी-कभी मुंबई वाला क्या करता है पता है? मुंबई वाला सपोज ये पेन बेचता है, ये पेन क्या करता है, भेजा कंसाइनी को, बोलता है ये पेन तुझे सौ रुपए में बेचना है, ठीक है, सौ रुपए में बेच दिया तो नॉर्मल कमीशन मिलेगा। सौ रुपए में बेच के बोलता है डूब गया पैसा तो रिस्क भी मेरा, तो डेल क्रेडर कमीशन मिलेगा। लेकिन सोचो ये गुवाहाटी वाला बड़ा चतुर है, ठीक है, ये क्या करता है, इस सौ रुपए की चीज को एक सौ चालीस रुपए में बेचता है। फायदा किसका हो रहा है?
कंसाइनर का ही तो प्रॉफिट हो रहा है, क्योंकि बिल तो वही बनाएगा, उसके लिए तो मजा ही मजा। बोला बल्ले बल्ले, सौ रुपए की चीज तो मेरे सौ रुपए में भी प्रॉफिट था, एक सौ चालीस में बेच रहा है तो कितना प्रॉफिट होगा सोचो। प्रॉफिट कमा के दे रहा है ना, इतनी मेहनत कर रहा है कंसाइनी, तो ये क्या बोलता है, फोकट में मेहनत किया क्या मैंने, सौ में ही बेच देता मैं आपका नॉर्मल, तो एक्स्ट्रा चालीस रुपए में क्यों बेचा? तो ये जो एक्स्ट्रा प्रॉफिट करवाया फोर्टी रुपीज, क्या उस पर भी कमीशन मांगेगा ये? उसी को अपन बोलते हैं ओवरराइडिंग कमीशन। समझ में आया? जिस वैल्यू में कंसाइनर बोलेगा कि इस वैल्यू में सेल करना है, उससे ज्यादा वैल्यू में जब कंसाइनी सेल कर देता है तो उस एक्स्ट्रा प्रॉफिट मार्जिन पे जो कमीशन लेता है ना कंसाइनी, उसी को अपन बोलते हैं ओवरराइडिंग कमीशन।
एमआरपी से तो ज़्यादा तो
तो एमआरपी पे तो कभी इसके पास गुड्स आएगा ही नहीं ना,
नहीं, इसको बोला होगा ना एमआरपी पे।
तो फिर एमआरपी में ही बिकेगा, तो इसको डल क्रेडिट से ज्यादा कमीशन मिलेगा ही नहीं। ऐसे गुड्स भी तो हो सकते हैं जिसपे एमआरपी नहीं हो। कंसाइनर बोले कि ये गुड्स मेरे को सौ रुपए में बेचना है आगे गुवाहाटी में, तुम देख लेना, सौ रुपए से नीचे नहीं बेचना है, तो बोलता है ठीक है। लेकिन यदि उसने मेहनत करके ऐसे कस्टमर्स ढूंढ लिए जो 140-50 में भी खरीदने को रेडी है, तो कंसाइनर तो खुश होगा ना। तो खुश होगा तो क्या करेगा, अपनी चेन निकाल के दे देगा ऐसे कि जाओ ले जाओ, ऐसा तो नहीं करेगा। बट वो क्या करेगा, देख तूने मेरे को चालीस रुपए एक्स्ट्रा प्रॉफिट कमाया तो तेरा हक भी बनता है इसमें, तो वो जो हक है उस हक को अपन बोलते हैं ओवरराइडिंग कमीशन। क्लियर है ये चीज, समझ में आया ये चीज? कमीशन कितना तरीके का होता है, parties to the consignment clear है तुम लोग को? अब और क्या क्या मिलेगा इस चैप्टर के अंदर में कि ये बंदा इसको गुड्स भेजता है, राइट? ये बंदा जब गुड्स भेजता है तो दो तरीके से भेज सकता है। कैसे? गुड्स कॉस्ट में भी भेज सकता है ये, ये यहां से यहां जो गुड्स जा रहा है ना, गुड्स जो है वो एट कॉस्ट प्राइस भेज सकता है, ठीक है। कॉस्ट प्राइस में भेजेगा और बोल देगा कि कितने रुपए में बेचना है। और कभी-कभी ये कंसाइनर क्या होता है, बहुत स्मार्ट होता है, बोलता मैं अपनी कॉस्ट कंसाइनी को बता दूंगा, कल को वही आके मेरा बिजनेस करना लग गया तो, ऐसा तो रिस्क हर बिजनेसमैन को रहता है ना। तो वो क्या करता है, जा कॉस्ट पे नहीं भेजूंगा गुड्स, कैसे भेजूंगा, इनवॉइस प्राइस पे। इनवॉइस प्राइस का मतलब क्या होता है, सेलिंग प्राइस। मतलब वो किस पे भेजेगा, सेलिंग प्राइस पे गुड्स भेजेगा। क्लियर है? तो ये जब सेलिंग प्राइस में गुड्स भेजता है ना, एक प्रॉब्लम आनी स्टार्ट हो जाती है। क्या? बाय चांस इसके यहां पे गुड्स पड़ा रह गया, नहीं बिका, तो वो तो एट इनवॉइस प्राइस है, लेकिन ये जो स्टॉक है कौन दिखाएगा अपनी बुक्स में? ये दिखाएगा कि मेरा कुछ गुड्स विथ consignment है, है ना, ऐसा बोल के दिखाएगा। क्या हमने पढ़ा है stock is always valued at cost और net realisable value whichever is lower, पढ़ा है ना। तो इसको क्या करना पड़ेगा फिर कंसाइनर को, प्रॉफिट को एलिमिनेट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये एक कंसेप्ट आपको मिलने वाला है। आया समझ में? लॉजिकल था एकदम। तो ऐसे पागला जैसे मत कर लेना भैया ये स्टॉक रिजर्व क्या है, हमने लोडिंग क्यों हटाई, इसी को अपन बोलते हैं लोडिंग। ये जो सेलिंग प्राइस यानी इसमें जो प्रॉफिट लगा हुआ होता है ना, उसी को अपन क्या बोलते हैं, लोडिंग। कॉस्ट पे प्रॉफिट ऐड कर दो तो क्या बन जाता है, सेलिंग प्राइस। तो उस प्रॉफिट को अपन क्या बोलते हैं, लोडिंग। तो वो एलिमिनेट करना पड़ेगा, क्योंकि कंसाइनर तो अपने बुक्स में क्या करेगा, कॉस्ट पे ही शो करेगा ना गुड्स, राइट। तो हम लोग को ये लोडिंग का कंसेप्ट भी सीखना है इसके अंदर में। जब कॉस्ट में भेजेगा तब भी, भी ऐसा कुछ करना है क्या? तब नहीं करना। लेकिन जब इनवॉइस प्राइस में भेजेगा तो हम लोग को क्या करना पड़ेगा, यहां पे लोडिंग कंसेप्ट सीखना पड़ेगा। क्लियर है? इसको कैसे रिमूव करना है ये पार्ट अपन सीखेंगे। और क्या हो सकता है, ऐसा हो सकता है क्या कि कंसाइनर मुंबई वाले ने गुड्स भेजा और रास्ते में खराब हो गया, इसके पास पहुंचा ही नहीं है, यहां तक आया ही नहीं, उससे पहले खराब हो गया, चोरी हो गया, कुछ भी हो सकता है ना, हो सकता है या नहीं हो सकता, रास्ते में कुछ भी हो सकता है। जैसे कि मुंबई वाला बोलता है यार हम लोग है ना एसेसरीज में बहुत अच्छा डील करते हैं, तो बोलता है टेम्पर्ड ग्लास बेचेंगे हम गुवाहाटी में, यहाँ तो टेम्पर्ड बनाता नहीं है ना कोई, तो वहीं से डायरेक्ट इंपोर्ट होके आता होगा, उन लोग चाइना वाइना से कहीं से इंपोर्ट करते हैं, वहां तो पोर्ट है ना मुंबई में, तो इंपोर्ट करते हैं। वो बोलता है मेरे को इंडिया में बेचना है, तो वहां से जब वो गुवाहाटी तक टेम्पर्ड ग्लास बेचेगा तो बताओ क्या सारे के सारे टेम्पर्ड ग्लास जैसे भेजा है वैसे पहुंचते हैं क्या? वो कितनी नाजुक चीज होती है, हल्का सा भी टक्कर या प्रेशर लग जाए तो टूट जाता है ना। क्लियर है? तो यानी टूट सकता है। सपोज एक जगह से दूसरे जगह पेट्रोल, जैसे अपने यहाँ पे इंडियन ऑयल है तो ये दूसरे स्टेट्स में भी भेजता है, क्लियर है? तो पेट्रोल जब टैंक में भरा जाता है, जितना लीटर पेट्रोल भरते हैं एग्जैक्टली क्या उतना ही लीटर आउटपुट होता है क्या जब वापस ट्रेन खाली की जाती है? कभी भी नहीं। जब भरने लगोगे ना तभी थोड़ा तो हवा में उड़ जाता है, इवापोरेट हो जाता है ना, और जब वो वापस खाली करोगे तभी भी क्या होगा, थोड़ा इवापोरेट होगा। यानी इस लॉसेस को कोई रोक सकता है क्या? जैसे कि सपोज अपने को क्या करना है, कश्मीर से क्या आता है सबसे बढ़िया, सेब। अभी तो समर का टाइम, कश्मीर से एप्पल आती है। कश्मीर से जब एप्पल मंगाएंगे यहाँ बेचने के लिए, वहां का कंसाइनर यहाँ के कंसाइनी को भेजेगा बेचने के लिए, सपोज 100 किलो भेजा, सारा का सारा एप्पल एज इट इज उसी कंडीशन में पहुंचेगा क्या? कुछ तो खराब हो गए, यानी पेरिशेबल आइटम जिसको आप कुछ नहीं कर सकते, राइट। लेकिन मुंबई से गुड्स निकला, टेम्पर्ड ग्लास, ठीक है, गुवाहाटी में आने से पहले रास्ते में ही चोरी हो गया, वो क्या है? उस पे तो आपका कंट्रोल था, आप बचा सकते थे। कैसे? सर्विलेंस रखते, जिस ट्रांसपोर्ट में आ रहा था एक्स्ट्रा आदमी रखते, सिक्योरिटी के साथ माल को भेजते, क्लियर है? तो वो लॉसेज आपका बच सकता था ना, क्लियर है? तो यानी ये समझ में आता है कि रास्ते में, यहाँ रास्ते में गुड्स को कुछ भी हो सकता है, लेकिन गुड्स को जो भी होगा ना वो लॉस ही है। But losses are of two types, दो तरह के नुकसान है। एक क्या है जिसमें मेरा कोई कंट्रोल नहीं है, और एक वो जिसको हम लोग सेव कर सकते हैं, यानी जिसपे मेरा कंट्रोल है। क्लियर है ये चीज? तो यानी can I से losses are of two types. एक होता है मेरा नॉर्मल लॉस और एक एबनॉर्मल लॉस, ठीक है। अब एक बात बताना, सपोज, सपोज तुमने क्या किया, 100 रुपए केजी में कश्मीर से 100 किलो एप्पल मंगवाया कंसाइनर से कि यहाँ बिक जाएगा, अभी सीजन है, मस्त सेल होगी, आप भेजिए। क्लियर है? अब तुम्हारे पास में क्या हुआ, पहुँचा ही है 95 केजी एप्पल, 5 किलो तो रास्ते में खराब ही हो जाता है, इतनी सारी पेटियाँ हैं तो किसी में दाग लग गया, कोई दब गया, कुछ भी हो सकता है, इट्स ए पेरिशेबल आइटम, खराब हो गया। तो टेल मी कॉस्ट पर किलो क्या होगा? तुम्हारे पॉकेट से पैसा कितना गया नॉर्मली? 10,000 रुपए, but what will be cost per KG? Yes, क्योंकि जो 5,000 का नुकसान हो गया उस पैसे को हम कहाँ से रिकवर करेंगे? बचे हुए गुड्स से ही रिकवर करने वाले हैं ना, प्रैक्टिकली यही करेंगे। तो आपका पर केजी कॉस्ट क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा ना। यानी ये समझ में आता है कि नॉर्मल लॉस से कॉस्ट पर यूनिट इंक्रीज हो जाएगा, but in case of abnormal loss cost per unit increase नहीं होता, क्योंकि वो तुम्हारी गलती से हुआ है, तुम क्यों कस्टमर से रिकवर करोगे, चीजें महँगी नहीं हो सकती, ठीक है। तो एबनॉर्मल लॉस जैसे कि सपोज 100 रुपए किलो 100 केजी एप्पल मंगवाया, चलो ये नहीं समझ के अपन समझते हैं, रुपीज हंड्रेड पर टेम्पर्ड ग्लास, और टोटल कितना, एक हजार टेम्पर्ड ग्लास हमने मंगवाया। उसमें से क्या हुआ, रास्ते में hundred tempered lost due to theft. अब बताओ what will be the cost per tempered? सौ रुपए ही रहेगा, बिकॉज नॉर्मल लॉस होता तो हम लोग पर यूनिट इंक्रीज कर लेते, क्योंकि हमारे पास पहुंचा ही उतना। बट ये गलती किसकी थी, मतलब कंट्रोलेबल मिस्टेक थी। Whenever there is a controllable losses, यानी जिस लॉस को हम बचा सकते थे उसको अपन बोलते हैं abnormal loss, and abnormal loss से कॉस्ट पर यूनिट कभी इंक्रीज नहीं होता। तो ये जो लॉस हुआ है सौ रुपए, सौ टेम्पर्ड इंटू सौ रुपए का एक टेम्पर्ड, क्या करेंगे, सीधा लॉस मार के प्रॉफिट एंड लॉस में दिखा देंगे, कंसाइनर ये दिखा देगा। क्लियर है? अब कभी-कभी हम इसका इंश्योरेंस भी करवा के रखते हैं, तो जितना पैसा इंश्योरेंस कंपनी से मिल जाएगा वो तुम्हारा कोई लॉस नहीं है, और जो पैसा इंश्योरेंस कंपनी से नहीं मिलेगा वो तुम्हारे लिए क्या है, लॉस है। क्लियर है? लॉसेस का केस समझ में आया? तो losses can be of two type, इधर it can be normal loss और एबनॉर्मल लॉस। नॉर्मल लॉस हुआ तो कॉस्ट पर यूनिट इंक्रीज हो जाएगा, but where is abnormal loss में कुछ नहीं होगा, सेपरेटली ट्रीट करेंगे और इसको क्या करेंगे, प्रॉफिट और लॉस में शो कर देंगे। Consignment का नुकसान मान लेंगे कि Consignment की वजह से मेरा क्या हो गया, ये इतना लॉस हो गया। क्लियर है ये चीज? आई होप यहां तक स्टोरी समझ में आता है कि क्या-क्या होने वाला है। क्लियर है? अब मैं एक चीज बताऊं, प्रॉब्लम कहां है? प्रॉब्लम है ये जो स्टॉक इसके पास बच जाता है ना, ये जो कंसाइनी के पास जो स्टॉक बच जाता है ना, इसका वैल्यूएशन करना एक प्रॉब्लम है। तो तुम लोग बोलोगे इसमें क्या प्रॉब्लम है भैया, जितने रुपए में भेजा बस उतने रुपए का ही तो स्टॉक माना जाएगा। क्या ऐसा होता है क्या? कंसाइनी के पास सपोज कुछ अनसोल्ड गुड्स है जो कंसाइनर ने भेजे थे, तो इसका वैल्यूएशन तो करना पड़ेगा ना, कितना रुपए का है, तो किस वैल्यू पे करेंगे? जिस वैल्यू पे भेजा उस वैल्यू पे। इसके पास जो गुड्स होगा, ये जो वैल्यूएशन करेगा कंसाइनी, किस बेसिस पे करेगा? जिस वैल्यू पे भेजा होगा, है ना। क्या वही सिर्फ खर्चा लगता है क्या?
नहीं, ट्रांसपोर्टेशन
यस, हमने ट्रेडिंग अकाउंट में क्या सीखा था कि जब भी आप गुड्स परचेज करते हो, जब तक गुड्स घर पे नहीं आ जाता तब तक के सारे एक्सपेंसेस क्या होते हैं, उसकी कॉस्ट में ऐड होते हैं, that are treated as direct expenses. तो ये क्या हो रहा है, मेरे एक घर से दूसरे घर पे आ रहा है, है ना। तो इस रास्ते में जो भी खर्चा लगेगा, कॉस्ट लगेगा, वो कहाँ जाएगा, गुड्स की कॉस्ट में ऐड हो जाएगा। उसके बाद हम लोग क्लोजिंग स्टॉक का वैल्यू निकाल पाएंगे। ये ध्यान रखना, कभी मत बोलना कि जिस वैल्यू में भेजा है ना वही तो वैल्यू होगा क्लोजिंग स्टॉक का। नहीं, भेजने में ट्रांसपोर्टेशन लगता है, इंश्योरेंस का खर्चा लगता है, सब कुछ लगता है ना, तो वो सारा कॉस्ट इनकर्ड होगा। इवन, इवन सपोज यहां पहले ट्रांसपोर्ट में आया, ठीक है, ये है मेरा ट्रांसपोर्ट, यहां माल आया। अब कंसाइनी क्या करेगा, ट्रांसपोर्टर के पास जाएगा, बिल्टी शो करेगा और ठेला या किसी भी चीज में क्या करेगा, गुड्स लेके आएगा अपने पास, है ना। तो ये जो एक्सपेंस लग रहा है ना, ये भी पार्ट ऑफ द कॉस्ट है, क्योंकि ये भी क्या हो गया तुम्हारा डायरेक्ट एक्सपेंस। ट्रांसपोर्ट में पहुंचने का मतलब ये नहीं है कि घर पे पहुंच चुका है गुड्स। मैंने क्या बोला, हम लोग ट्रेडिंग अकाउंट में क्या बोलते थे, till goods reaches to its final destination, तब तक का एक्सपेंसेस हम लोग क्या करते हैं, उसकी कॉस्ट में ऐड करते हैं ना। तो क्या transport is my final destination है क्या, कंसाइनी का घर, राइट। तो जब तक कंसाइनी के पास नहीं पहुंचता तब तक जितने एक्सपेंसेस आपने किए हैं that will be considered as direct expenses. Clear है?
अगर किसी चीज का दाम ही दस रुपए है, मैं अगर एक्सपेंसिव लगा रहा तो तो लिखा हुआ है।
तो महंगा हो जाएगा वो। इसीलिए, इसीलिए तुमने देखा होगा, इसी एग्जांपल को मैं तुम्हें बताता हूं कि यूएसए में आईफोन और इंडिया में आईफोन क्या अलग-अलग है क्या? क्या रेट अलग-अलग है? क्यों?
ट्रांसपोर्टेशन,
समझा? इंपोर्ट ड्यूटीज, ट्रांसपोर्टेशन, ये सब खर्चा बढ़ जाता है ना, तो इसी से तो महंगा हो जाता है। इसीलिए goods state by state differ करता है। जो एप्पल आप कश्मीर में खरीदोगे उसी रेट में तुमको यहां नहीं मिलेगा। जो केसर तुम कश्मीर में परचेज करोगे जाके, वो तुम यहां परचेज करो नहीं मिलेगा उस रेट में। क्यों? महंगा होगा ही ना। जो चाय पत्ती हम यहाँ यूज करते हैं और वही चाय पत्ती जब बाहर जाती है, क्या सेम रेट की होती है क्या? महंगा तो हो गई, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ऐड हो जाता है, इंश्योरेंस कॉस्ट ऐड हो जाता है, वो सारे कॉस्ट ऐड होती है। तो उसी को तो अपन क्या बोलते हैं, जब एक्सपेंसेस कॉस्ट में ऐड हो रहा है, such expenses are known as direct expenses. Clear है? समझ में आया तुम लोग को? यानी ये सारा ट्रीटमेंट भी अपने को करना है। क्लियर है? Consignment मोटा मोटी समझ में आता है कि होने क्या वाला है। यानी अब consignment में करेंगे क्या?
कंसाइनर अकाउंटिंग करेगा, कंसाइनर की बुक्स बनाएंगे। कंसाइनर क्या बनाएगा? कंसाइनर consignment का अकाउंट बनाएगा। कंसाइनर किसका अकाउंट बनाएगा? क्योंकि ये जरूरी थोड़ी ना है वो सिर्फ गुवाहाटी में गुड्स बेचता है, गुजरात में भेजा होगा, राजस्थान में भेजा होगा, ठीक है, कोई और स्टेट में एमपी यूपी कहीं पे भी भेज रहा है तो वहां पे भी तो उसने एजेंट अपॉइंट कर रखे होंगे। तो सारे एजेंट का क्लब करके एक अकाउंट बनाएगा क्या वो? हर एक एजेंट का अलग अलग अकाउंट बनाएगा। यानी यहाँ पे एवरी टाइम ये क्या करेगा, consignment अकाउंट बनाएगा। ऐसा क्यों करेगा ये? ऐसा क्यों करेगा? ताकि वो निकाल सके कि फ्रॉम एवरी consignment मेरा कितना प्रॉफिट लॉस हुआ। जरूरी थोड़ी ना है सारे consignment उसको प्रॉफिट ही दे। माइट बी पॉसिबल गुवाहाटी वाला प्रॉफिट दे रहा है लेकिन यूपी वाला प्रॉफिट नहीं दे रहा, राजस्थान वाला प्रॉफिट नहीं दे रहा, ऐसा हो सकता है ना। तभी तो वो डिसाइड कर पाएगा कि मुझे आगे चल के क्या स्ट्रेटेजी यूज करनी है। क्लियर है? दूसरा और एक क्या अकाउंट बनाएगा, कंसाइनी का पर्सनल अकाउंट भी तो बनाएगा। भाई लास्ट में कितना हिसाब करना है तो उसका अकाउंट मेंटेन ही नहीं होगा कि हमने कितना रुपए उससे आया हुआ है, उसको कितना रुपीस देना है, उसका कितना कमीशन बनता है, वो सारा यदि अकाउंट ही नहीं बनाएगा तो हिसाब करेगा कैसे वो? उसके पास तो बहुत सारे कंसाइनी हो सकते हैं। क्लियर है? तो consignor basically prepare this two accounts. Clear है? और कंसाइनी क्या करेगा?
वैल्यूएशन करेगा।
वो कंसाइनर का पर्सनल अकाउंट मेंटेन करेगा कि कितना गुड्स आया, कितना गुड्स बेच दिया, वो सारा चीज वो उसी अकाउंट में एक जगह मेंटेन करेगा। क्लियर है? So accounting point of view हमें यही सीखना है। और एक चीज बताऊं, ये कुछ भी नहीं है, इतना इजी है। It is prepared just like trading account. आपने ट्रेडिंग अकाउंट बनाया है जहां opening stock, purchase, direct expense, sales, closing stock दिखाते हो, you find out gross profit, gross loss. But यहाँ पे क्या होगा, you will find out profit और loss from every consignment. Just like trading account जैसे बनाते हैं वैसे ही अपन consignment अकाउंट बनाने वाले
वैल्यूएशन नहीं करना है स्टॉक का।
करेंगे ना। वो तो हम ट्रेडिंग अकाउंट में भी करते थे, बाय क्लोजिंग स्टॉक दिखाते थे ना, तो वैल्यू तो निकालते ही थे, तो यहाँ पे भी करेंगे। It is just same as trading account, बस नाम कुछ और है। नाम कुछ और होने से हमें कोई फर्क नहीं पड़ता है, हमारा कंसेप्ट यदि क्लियर है तो हम आराम से कर पाएंगे। क्लियर है? तो पूरे के पूरे consignment में ऐसे ही करना है। क्या करना है? दो तरह के क्वेश्चन हो सकता है, इधर goods will be sent at cost price और एट इनवॉइस प्राइस, तो वहां पे हमें क्वेश्चंस का कैटेगरी को देखना है। फिर गुड्स भेजेंगे तो क्या क्या एक्सपेंसेस किया, क्योंकि एक्सपेंस दो जन करेंगे, एक कुछ खर्चे ये करता है, कुछ एक्सपेंस कौन करता है, ये करता है ना, जो एक्सपेंस इसने किए हैं उसको अपन क्या बोलते हैं? डायरेक्ट एक्सपेंस। और जो एक्सपेंसेस ये करेगा इसको अपन क्या बोलते हैं? इनडायरेक्ट एक्सपेंस। क्योंकि ये पैसा तो क्या करना है, रिम्बर्स हो जाएगा ना, वापस कंसाइनी कंसाइनर से मांगेगा। बट ये कब खर्चा करता है? जब ये गुड्स भेज रहा होता है तभी तो एक्सपेंस करता है ना, उसके बाद तो सारे एक्सपेंसेस ये करता है। क्लियर है? तो गुड्स भेजने में जो भी खर्चा होता है वो तो मेरा क्या है, डायरेक्ट एक्सपेंस। फिर उसके बाद इसके अंदर और क्या मिल सकता है, लॉसेस का केसेस मिल सकता है कि आपका गुड्स रास्ते में खराब हो गया, चोरी हो गया, ये सब हो गया, तो डिसाइड करना पड़ेगा it is my normal loss और एबनॉर्मल लॉस। नॉर्मल लॉस हुआ तो स्टॉक का वैल्यूएशन वैसे ही करेंगे, और एबनॉर्मल लॉस हुआ तो क्या करना है, कुछ नहीं करना है, कॉस्ट वैल्यू पे हम लोग उसको लॉस मान लेंगे। फिर एबनॉर्मल लॉस के लिए यदि आपने इंश्योरेंस करवा रखा है तो इंश्योरेंस कंपनी कितना दे रही है वो देख लेना, और पता चल जाएगा नेट लॉस कितना हुआ है हमें। तो ओवरऑल जो consignment का कंसेप्ट आपको सीखना है इतना ही होता है consignment. आई होप यहाँ पे तुम लोगों को एकदम बेसिक्स क्लियर है कि consignment होता क्या है। अब पिक्चराइज क्लियर है ना कि consignment business है क्या, क्योंकि फर्स्ट टाइम तुम लोगों ने टर्म सुना है कि consignment consignment क्लियर है। पहले बीच में सुना था सेल ऑन अप्रूवल वाला नया टर्म, और वैसे ही एक टर्म था रेक्टिफिकेशन ऑफ एरर्स में भी तो आया था कि goods lying with consignor consignee, तो वहाँ पे मैंने बोला था कि होल्ड करो, जब consignment आएगा तब तुम्हें समझ में आ जाएगा कि इसका अकाउंटिंग एंट्री क्या होना चाहिए। क्लियर है? तो with this we cover everything basics जो मेरे को पूरे एक consignment चैप्टर में चलेगा। ये स्टोरी आपको प्रॉपर बिल्डअप करनी है।
तो यहाँ पे लोडिंग और स्टॉक रिजर्व में आया था।
हाँ, लोडिंग और स्टॉक रिजर्व नया आ जाएगा, क्योंकि क्या होगा कि कंसाइनर यदि इनवॉइस प्राइस पे भेज रहा है, बट कंसाइनर अपने बुक्स में तो अकाउंटिंग क्या करेगा, कॉस्ट पे ही करेगा ना, तो उसको कॉस्ट पे करने के लिए वो जो प्रॉफिट एलिमेंट है उसको हटाना पड़ेगा। ठीक है, तो सिमिलरली यही चीज आगे चल के आप इंटर में ब्रांच अकाउंटिंग वगैरह में, डिपार्टमेंट वगैरह में यही सीखते हो। डिपार्टमेंटल अकाउंटिंग और ब्रांच अकाउंट में भी ये कंसेप्ट आता है आपका स्टॉक रिजर्व वाला। ठीक है, तो with this we cover everything about the basics. In the next part हम लोग क्या करेंगे, इससे रिलेटेड थोड़ा सा हल्का फुल्का कुछ थ्योरेटिकल पार्ट है वो लिख लेंगे, नोट्स कर लेंगे, और क्या करेंगे, प्रैक्टिकल क्वेश्चंस देखेंगे, सिनेरियोज देखेंगे, कैसे consignment अकाउंट बनता है, कैसे कंसाइनी का पर्सनल अकाउंट बनेगा, कैसे कंसाइनी कंसाइनर का अकाउंट करेगा, क्या क्या अकाउंटिंग एंट्रीज होगा, each and everything will be learn in the next part. Clear है? चलो, दैट्स ऑल फॉर टुडे।